तो कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मजे में होंगे। दोस्तों आज हम बनाएंगे आम का achar. गर्मी आती है और सब लोग आम का achar घर पर जरूर डालना पसंद करते हैं और आम के achar की बहुत सी वैरायटी होती है। आज मैं आपको बताऊंगी मार्केट में जो हमें आम का achar मिलता है, जो बड़ा चटपटा और देखने में बड़ा ही रेड और सुंदर होता है, वो घर पर हम कैसे बना सकते हैं। ये बेहद ही आसान इंस्टेंट achar है। तो चलिए इस आसान से तरीके को देखते हैं हम कैसे बनाते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं।
चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं mango pickle, वो भी मार्केट जैसा, बाजार जैसा। इसके लिए हम लेंगे कच्चे आम। इन्हें हम अच्छे से साबुत ही धो लेंगे और अच्छे से कपड़े से पोंछ लेंगे। पानी सुखाने के बाद हम इन्हें इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, क्योंकि ज़्यादातर बाज़ार में जो हम achar लेते हैं वो इस तरीके से छोटा कटा होता है। वो खाने में स्वाद तो लगता ही है, लेकिन खाने में थोड़ा कन्वीनियंट और ईजी भी रहता है। इसके लिए मैं थोड़ा सा साबुत धनिया भी इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि कहीं कहीं पीसेज आएंगे साबुत धनिया के तो अच्छे लगेंगे। मेथी दाना, कलौंजी, थोड़ी सी कलौंजी इस्तेमाल करेंगे। साथ में दोस्तों हम सौंफ लेंगे। सौंफ से बेहतरीन जायका आता है, सौंफ बहुत ज़रूरी होती है achar में। और ये दोस्तों राई का पाउडर है, जो बारीक वाली राई होती है, इसको मैंने पाउडर कर लिया है, बारीक पाउडर बना लें। और साथ में थोड़ा सा हमें नमक, मिर्च, हल्दी तो चाहिए ही, हम जीरा भी इस्तेमाल करेंगे और हींग भी। और सरसों के तेल में हम दोस्तों achar बनाएंगे। तो इन सब मसालों को मिलाकर हम achar बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम जो साबुत मसाले हैं जैसे कि सौंफ, और दोस्तों मैं ले रही हूँ इसमें तीन टेबलस्पून सौंफ ले रही हूँ, क्योंकि सौंफ से बहुत अच्छा जायका आता है, तो आप तीन टेबलस्पून सौंफ लें। और सौंफ से थोड़ा सा कम हम लेंगे मेथी दाना यानी फेनुग्रीक सीड्स, तो मैं दो टेबलस्पून मेथी दाना ले रही हूँ। आप चाहे तो डेढ़ भी ले सकती हैं, ढाई भी ले सकती हैं। और साथ में हम इसमें जीरा डालेंगे। मैं एक टेबलस्पून के करीब जीरा ऐड कर रही हूँ। जीरे से भी बहुत अच्छा जायका आता है, बाज़ार में लोग जीरा भी ज़रूर ऐड करते हैं। तो इन्हें अब हम दरदरा पीस लेंगे, बहुत बारीक नहीं पीसेंगे। हम इन्हें कुछ दरदरा पीस लेते हैं। हम ब्लेंडर जार लेते हैं और उसमें हम अच्छे से इसे बारीक पीस लेते हैं, थोड़ा सा दरदरा और थोड़ा बीच बीच में बारीक। आप तीनों मसालों को बिना कुछ और ऐड किए आप ये ड्राई ही पीसेंगे। तो इन्हें चलिए थोड़ा दरदरा पीस लेते हैं। तो देखिए मैंने ब्लेंडर में अच्छे से इसे पीस लिया है। ये कुछ महीन है पीसेस इसमें और कुछ दरदरे मोटे हैं, हमें इस तरीके से ही चाहिए था। तो ये ड्राई पाउडर तैयार है। अब इसमें हम और मसाले ऐड कर देते हैं और achar का मसाला पहले ड्राई वाला बना लेते हैं। तो इसमें मैं सबसे पहले राई ऐड करूँगी, पिसी हुई राई, बारीक पिसी हुई राई है, इसे मैं एक टेबलस्पून ऐड कर रही हूँ। और साथ में हम इसमें ऐड करेंगे कलौंजी। आप एक से दो टीस्पून कलौंजी ऐड करें, जिसे हम अनियन सीड्स भी कहते हैं। और साथ में इसमें एक टेबलस्पून हम धनिया के बीज यानी कोरिएंडर सीड्स ऐड करेंगे। ये भी बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं और कहीं कहीं बाइट में आते हैं तो अच्छे रहते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हींग। आप आधा या एक टीस्पून आप इसमें हींग ऐड करें। मैं इसमें आधा टीस्पून के करीब हींग ऐड कर रही हूँ।
और साथ में दोस्तों हम इसमें अब ऐड करेंगे मिर्च। बाज़ार में achar बहुत लाल और अच्छा होता है, इसलिए मैं पिसी हुई मिर्च इस्तेमाल कर रही हूँ, जो बारीक पिसी हुई मिर्च होती है, और मैं ढाई से तीन टेबलस्पून ऐड कर रही हूँ, जिससे कलर और जायका दोनों अच्छा आएगा। और हल्दी दोस्तों हम कम ऐड करेंगे, तो मैं इसमें दो टीस्पून के करीब हल्दी ऐड कर रही हूँ, ताकि इससे खुशबू भी आएगी और लेकिन रंग में ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अब मैं इसमें डालूंगी तीन टेबलस्पून, क्योंकि नमक अगर ज़रा सा भी कम रह जाए achar में तो achar ख़राब हो जाता है। तो इसलिए आप नमक इसमें बिल्कुल उतना ही डालें कि achar बिल्कुल नमक खाने में आपको ये ना लगे कम है। तो देखिए ड्राई मसाला अच्छे से मिक्स कर लें, ये तैयार है achar का हमारा इंस्टेंट मसाला। achar का मसाला तैयार है। अब इसमें सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। इसे गर्म करेंगे। पहले एक कप सरसों का तेल लें, उसे पैन में डालें और अच्छे से गर्म कर लें। हम इसे अच्छे से गर्म करने के बाद मसाले में ऐड करेंगे। आप मसाले में ऐड करने से पहले तेल को अच्छे से तपा लें और हम मसाला इसमें नहीं बल्कि इसे मसाले में ऐड करेंगे। ये तेल पिछले पाँच मिनट से गैस पर है और ये गर्म हो गया अच्छे से। मैं गैस को बंद कर देती हूँ और अब मैं इसे डालूंगी मसाले के ऊपर ताकि मसाला पक जाए और तेल भी कच्चा ना रहे। तो देखिए मैंने मसाले को एक खुले बर्तन में डाल लिया ताकि जब हम achar मिक्स करें तो हमें आराम रहे। तो इसमें अब मैं गर्म ऑयल ऐड कर रही हूँ, इससे मसाला भी पक जाएगा और तेल का कच्चापन भी चला जाएगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें। सारे तेल को मसाले के ऊपर डाल दें और अच्छे से मिक्स करें। और अभी ये तेल बहुत गर्म है, इससे क्या है जो हींग है, जीरा है और जो धनिया है और जो कच्चे मसाले हैं वो अच्छे से गर्म तेल से पक जाएंगे। और जो तेल में कई बार क्या होता है, मस्टर्ड ऑयल में बहुत कच्चापन होता है जो आंखों में और गले में लगता है। जब हम तपाकर इस्तेमाल करते हैं तो वो achar में खाने में अच्छा रहता है। अब हम इसे ठंडा करेंगे, फिर इसमें आम के पीसेस ऐड करेंगे। तो इसे ठंडा कर लेते हैं हम, इसमें आधा घंटा लगेगा। तो देखिए मसाला अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे हमने फ्रिज में नहीं रखा था, ये बाहर रखे रखे रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब मैं इसमें कच्चे आम के सभी टुकड़े मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। आप इसी तरीके से ऐड करते हुए सभी आम के पीसेस को मसाले में ऐड कर लीजिए। आप हाथ से भी मिक्स कर सकती हैं, चम्मच से भी मिक्स कर सकती हैं। देखिए मसाले में आम के पीसेस बहुत अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम इसे बर्नी में भर लेंगे और इसे रख देंगे एक दिन के लिए। अभी हम इसमें तेल और नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो बर्नी में सभी मसाला नीचे बैठ जाएगा। आप जिस भी बर्नी में इसे डालें वो साफ़ और सूखी होनी चाहिए, लेकिन आप उसका ढक्कन अच्छे से बंद ना करें ताकि एयर पास होती रहे, या फिर आप उसे कपड़े से भी बंद कर सकती हैं। achar किसी भी बर्नी में डालने के बाद आप achar की जार के ढक्कन को थोड़ा सा इस तरीके से खुला छोड़ दें पहले चौबीस घंटे के लिए, ताकि एयर पास हो और achar में एसिड ना बने।
और देखिए नेक्स्ट डे आप इसमें थोड़ा सा तेल और ऐड कर दें। हमने अभी एक कप तेल डाला था, हमने टोटल इसमें ढाई कप तेल डालना था, तो हम इस हिसाब से डालेंगे, नहीं तो आप अंदाजे से इस तरीके से achar में तेल डालें कि तेल ऊपर होना चाहिए सरफेस पे, उसके बाद achar के टुकड़े आप जो भी achar डाल रही हैं वो नीचे होना चाहिए। अगर तेल में achar डूबा रहेगा तो ख़राब नहीं होगा। कम तेल होने की वजह से achar ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, नमक कम होने की वजह से। आप दोनों ही चीज़ों का ध्यान रखें। मुझे उम्मीद है दोस्तों ये आसान सी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी और आप ज़रूर बनाएंगी। अगली बार नई रेसिपी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगी। तब तक अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, cook with monika.